वैक्सीन देना प्रारंभ कर दिया है, जो कि सॉफ्टवेयर का ट्रायल चल रहा है। इस समय 7 जनपदों में जहां ज्यादा एक्टिव केस थे उनमें हमने पहले चरण में प्रारंभ किया है। और मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि कल एक दिन में 18 प्लस के 18 से 44 के बीच में हम लोगों ने 20,000 से अधिक लोगों के लिए वैक्सीन उपलब्ध कराया था, जिसमें 16,000 से अधिक लोगों को वैक्सीन प्रदेश के अंदर कल दी गई। अगर हम पूरे प्रदेश के अंदर Vaccination के 45 की उम्र से ऊपर के सभी लोगों के Vaccination के प्रोग्रेस को देखेंगे तो यह 1,27,29,700 से अधिक लोगों को अब तक हम वैक्सीन उपलब्ध करवा चुके हैं। यानी लगातार सरकार के स्तर पर प्रयास प्रारंभ हो रहे हैं। और आज जो प्रदेश के अंदर सर्वाधिक केस आए थे वह 24 अप्रैल को आए थे, जिस दिन एक ही दिन में 38,000 केस आए थे। लगातार इस पर कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग, टेस्टिंग और ट्रीटमेंट की कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए आज ये संख्या घट करके अब 30,900 तक आई है। 30,900 तक जब हम लोग लगभग 3 लाख टेस्ट प्रतिदिन तक पहुंच चुके हैं। लेकिन ये प्रयास हमें लगातार करने पड़ेंगे और इसमें हमें प्रयास हर एक स्तर पर करना होगा कि कोरोना संक्रमण की चेन को हर एक स्तर पर इसे हम ब्रेक कर सकें। उस दिशा में सरकार के स्तर पर जो प्रयास प्रारंभ हुए हैं उसी में आप सबके सहयोग की अपेक्षा करते हुए आज हम लोगों ने आप सबके साथ हम लोग जुड़े हैं। मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि आप सभी व्यापारी बंधु इस बात को जानते होंगे कि जब मार्च 2017 में प्रदेश के अंदर हमारी सरकार आई थी, तब प्रदेश के अंदर उससे पहले किस प्रकार का वातावरण था। अव्यवस्था थी, हर दूसरे तीसरे दिन दंगे होते थे, अपराधियों का बोलबाला था, अपहरण उद्योग फल फूल रहा था, कोई व्यक्ति अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करता था। सरकार ने अपराध और अपराधियों के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति के तहत जो कार्य प्रारंभ किया, आज उसका परिणाम प्रदेश के अंदर आप देख रहे होंगे कि कोई दंगा नहीं, प्रदेश के अंदर एक सुरक्षा का वातावरण पूरी मजबूती के साथ पैदा करने का प्रयास किया गया है और उसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए आज मैं आपके बीच में आया हूं। हम लोगों ने व्यापारी कल्याण बोर्ड का गठन भी किया और व्यापारी कल्याण बोर्ड में श्री रविकांत गर्ग जी के नेतृत्व में प्रदेश के प्रतिष्ठित व्यापारी और समाज सेवियों ने अपना कार्य प्रारंभ किया। इन्होंने जीएसटी के रजिस्ट्रेशन को भी बढ़वाया, जो पहले 7 लाख तक था उसे बढ़ा करके 16 लाख तक पहुंचाने में मदद की। और जहां पर व्यापारियों के कल्याण के लिए भी सरकार ने उनकी सुरक्षा बीमा की योजना को 10 लाख तक पहुंचाने में की घोषणा की और उसको क्रियान्वित भी किया। मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि लगभग 500 व्यापारियों को अब तक इस योजना का हम लाभ दे चुके हैं और जहां भी इस प्रकार के क्लेम आते हैं उनको समयबद्ध ढंग से आगे बढ़ाने की कार्रवाई चल रही है। आप सब जान रहे हैं कि प्रदेश ने बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम प्रारंभ किए हैं जिन कार्यक्रमों को लेकर के एक नया उत्साह हमारे व्यापारी बंधुओं के बीच में दिखता भी है और उन्हीं चीजों को लेकर के जहां भी नियमों में शिथिलीकरण करना हो, चाहे वह ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म की बात रही हो, सरकार ने भारत सरकार के मार्गदर्शन में तेजी के साथ इसे आगे बढ़ाने का काम किया है। लेकिन आज हम लोग जिन परिस्थितियों से गुजर रहे हैं, विगत एक वर्ष से स्वाभाविक रूप से जो परिस्थितियां चली हैं, ये व्यक्ति के जीवन को भी और व्यक्ति के जीविका को भी प्रभावित कर रहा है। बड़े पैमाने पे लोग इससे प्रभावित हो रहे हैं और उन स्थितियों में आज हमारा कुछ दायित्व बनता है। पहली लहर में प्रदेश के हमारे व्यापारिक संगठनों ने बहुत अच्छा योगदान दिया था, चाहे वह डोर स्टेप डिलीवरी का रहा हो, चाहे वह फूड पैकेट उपलब्ध कराने का कार्य रहा हो, या फिर अन्य तमाम अवसर पर जहां पर भी सरकार के स्तर पर कोई आह्वान किया गया था उसमें भरपूर सहयोग हमारे व्यापारी बंधुओं ने प्रदेश के अंदर पीड़ित लोगों को, जरूरतमंद लोगों को, प्रवासी कामगार और श्रमिकों को उपलब्ध कराने में अपना योगदान दिया। आज हमारे सामने नई समस्या आई है और खासतौर पर ये समस्या जो आप देख रहे होंगे कि संक्रमण 30 से 50 गुना बढ़ा है, तो ऑक्सीजन की खपत भी 30 से 50 गुना और उससे ज्यादा भी बढ़ी है। पहली लहर में ऑक्सीजन की इतनी आवश्यकता नहीं होती थी, हम लोगों को L1 और L2 facility के ज्यादा बेड्स बढ़ाने पड़ते थे, L3 के भी हमारे पास कुछ बेड्स बनाए गए थे, लेकिन आज L3 facility के ज्यादा बेड्स की आवश्यकता है और उसको ध्यान में रख करके आज प्रदेश के अंदर हर जिले में वेंटिलेटर की सुविधा हमने दी है, ट्रेंड मैन पावर भी उनको उपलब्ध कराए हैं। लगातार प्रयास किया जा रहा है कि जहां पे मैन पावर कम है वे लोग नए लोगों को वहां पे रिक्रूट करें और तत्काल इन चीजों को आगे बढ़ाने का कार्य करें।
लेकिन उस सब के बावजूद भी महामारी के सामने संसाधनों की अपनी एक सीमा है और वह तभी हम महामारी पे नियंत्रण कर पाएंगे जब सभी लोग मिल करके एक साथ इस अभियान का हिस्सा बनेंगे, स्वयं का बचाव करते हुए एक साथ मिलकर के टीम वर्क जब होगा तो इसका परिणाम भी हमारे सामने आएगा। और इस दृष्टि से मैं आप सबका आह्वान करूंगा कि पहले चरण में प्रधानमंत्री जी ने आत्मनिर्भर पैकेज की घोषणा की थी और आत्मनिर्भर पैकेज के अंतर्गत कुछ बहुत एमएसएमई यूनिट ने बहुत अच्छा काम किया था। उस दिशा में एक नए प्रयास हो सकते हैं। ऑक्सीजन का जो संकट प्रदेश के अंदर देखने को मिल रहा है, ऑक्सीजन के संकट में देश के अंदर ये समस्या बनी हुई है। प्रदेश इसको फिर भी काफी हद तक नियंत्रण करने में सफल रहा है, लेकिन हमें अगर नए बेड्स बढ़ाने हैं तो हमें उसके लिए सबसे पहले ऑक्सीजन की आवश्यकता महसूस हो रही है और इसमें नए नए इनोवेशन देखने को मिले हैं। और मैं खासतौर पर चाहूंगा, जो मैंने अभी इस बारे में जो बात कही है, अलीगढ़ से हमारे जो व्यापारी श्री मनीष बंसल जी से जो बात हो रही थी कि हमारे पास डिस्टिलरीज हैं, कैसे हम डिस्टिलरीज को ऑक्सीजन उत्पादन के साथ जोड़ सकते हैं। जैसे झांसी के अंदर एक व्यापारी ने क्रेशर यूनिट से ऑक्सीजन उत्पादन की कार्रवाई को आगे बढ़ाया है। बहुत सारी जगह नाइट्रोजन यूनिट से ऑक्सीजन बनाने की कार्रवाई को आगे बढ़ाने का कार्य हो रहा है और भी अन्य जगहों पर बहुत सारे नई चीजें सामने आ रही हैं। और यह अवसर है जब मानवता को बचाने के लिए हम जीवनदानी ऑक्सीजन के उत्पादन के साथ कैसे नए कार्य कर सकते हैं, नए अनुसंधान को आगे बढ़ा सकते हैं, इस दिशा में एक नया प्रयास होना चाहिए। दूसरा, मेरा आप सबसे अपील होगा कि कोरोना की चेन को ब्रेक करना आज के दिन पे आवश्यक है और इसके लिए सरकार धीरे धीरे कुछ कड़े प्रावधान कर रही है। मेरा आह्वान होगा कि प्रत्येक जनपद में इन नियमों का पालन करना। हम लोगों ने प्रयास किया है कि व्यापारिक गतिविधियों को अभी कहीं कोई प्रभावित करने की स्थिति न होने पाए। और हम लोगों ने अपील एक और की है कि व्यापारिक गतिविधियां अगर कहीं चलती हैं, जैसे खासतौर पर दवा की दुकानें, यह बंदी के दौरान भी दवा की दुकानें चलनी चाहिए जिससे जरूरतमंद को दवा उपलब्ध हो सके। लेकिन हमारा प्रयास ये होना चाहिए कि दवा की दुकान में जो हमारा व्यापारी बैठा है, जो वहां पर जो भी उनके रिप्रेजेंटेटिव बैठे हुए हैं, वे सभी इस बात का प्रयास करें कि वे मास्क और ग्लव्स धारण जरूर करें, क्योंकि आप जब सामान का आदान प्रदान कर रहे हैं उसमें भी कोई दिक्कत हो सकती है, इसलिए मास्क और ग्लव्स की को धारण करते हुए, उसको पहने हुए अगर हम ये गतिविधि को आगे बढ़ाएंगे तो उसमें बचाव होगा। सैनिटाइजर रखा हो, किसी चीज को छू रहे हैं तो फिर सैनिटाइजर से हाथ धोने की व्यवस्था हो जाए। ऐसी हम कुछ व्यवस्था वहां पर अगर करने का प्रयास करेंगे तो बहुत सारी चीजें अपने आप ठीक होंगी और उन चीजों का एक तो हमें पालन करना पड़ेगा। दूसरा, मैं इस बात में आप 2 गज की दूरी का पालन करना भी, मार्केट में कहीं भीड़ भाड़ न हो, जहां पर लोग दुकान में सामान लेने के लिए आते हैं, किसी व्यापारिक प्रतिष्ठान में या किसी एजेंसी में सामान लेने के लिए आते हैं, वहां पर हमारा प्रयास होना चाहिए कि 2 गज की दूरी का अनुपालन वे लोग जरूर करें। और इसके लिए स्थानीय स्तर पर हम लोग कुछ नए मैन पावर को वहां पर रखें जो इसमें सहयोग कर सकते हैं। प्रशासन का भी हम लोग इसमें सहयोग लें, जिससे हम ये बता सकें कि ये जो भी प्रावधान किए गए हैं ये आप प्रत्येक नागरिक की सुरक्षा के लिए किए गए हैं और उन सुरक्षा के उपायों को अपनाने के लिए हम प्रत्येक नागरिक को इसके साथ जोड़ने का कार्य कर सकेंगे। ये चीजें हम लोगों को प्रयास करना चाहिए कि इस दिशा में हम लोग आगे बढ़ाने का कार्य करें। मैन पावर हमारे पास वर्तमान क्षमता के लिए उपलब्ध है, लेकिन नए मैन पावर के लिए भी सरकार के स्तर पर प्रयास प्रारंभ हुए हैं, जिसमें एक्स सर्विसमैन, रिटायर्ड कर्मी, जो नए छात्र आ रहे हैं, जो नए मेडिकल डॉक्टर आ रहे हैं, प्रैक्टिशनर आ रहे हैं, पैरामेडिकल से जुड़े हुए जितने भी लोग पास आउट होकर के आ रहे हैं, नर्सिंग का भी जो भी प्रशिक्षु पास आउट होकर के आ रहे हैं, इन सभी को तो हम लोग जोड़ ही रहे हैं। हम लोगों ने ये भी व्यवस्था की है कि फाइनल ईयर के सभी छात्रों को भी इसके साथ हम जोड़ सकें और फाइनल ईयर के सभी छात्रों को जोड़ने की कार्रवाई इस समय प्रदेश के अंदर युद्ध स्तर पर चल रही है। इन सभी पर सरकार का ध्यान है और सरकार इन चीजों को लेकर के लगातार कार्य कर रही है। हम लोग इन चीजों को भी देख रहे हैं। गांवों के लिए सरकार अभी।
कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुख्यमंत्री रोज एक वर्ग के साथ जुड़ते हैं और आज व्यापारियों से उनकी बातचीत चल रही कि कैसे कोरोना के काल में सभी अपना योगदान दे सकते हैं और इस लड़ाई को सभी को साथ को लड़ना है।